नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। एक ऐसी खबर जो आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और ये खबर आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं थोड़ी सी दुखदाई हो सकती है अगर आप इसको बहुत दूर तक जाके सोचेंगे तो। क्या है पूरी खबर वो देखते हैं और फिर क्या है दूर तक की सोच वो भी देखते हैं, क्योंकि देखिए सच्चाई तो है जो नीतियां बन रही हैं उस हिसाब से कि कहाँ जाएगा भर्तियों का एक भविष्य। तो देखते हैं खबर क्या है कि तो केंद्रीय विद्यालयों में संविदा पर भर्ती होंगे विशेष शिक्षक। तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के को मुख्य धारा में जोड़ने के मकसद से केंद्रीय विद्यालय संगठन ने महत्वपूर्ण पहल की है। केंद्रीय विद्यालय विद्यालयों में संविदा पर विशेष शिक्षक रखने के आदेश हुए हैं। संगठन के मुख्य संयुक्त आयुक्त एन आर मुरली ने सभी क्षेत्रीय कार्यालयों के उपायुक्तों को पत्र लिखकर विशेष शिक्षकों के नियमित पद सृजित होने तक प्रत्येक विद्यालय में अनिवार्य रूप से संविदा पर विशेष शिक्षक रखने के आदेश दिए हैं। मतलब जब तक वैकेंसी नहीं आती तब तक आप लोग एडॉक पर टीचर्स को रखिए और काम चलाइए। <clears throat> विशेष शिक्षकों की नियुक्ति के मानक भारतीय पुनर्वास परिषद के अनुसार ही होंगे। संविदा शिक्षकों की तैनाती की सूचना 30 नवंबर तक मांगी गई है। इसमें इससे पहले 3 जून 2016 और 4 जुलाई 2018 को विशेष शिक्षकों की नियुक्ति के आदेश दिए गए थे, लेकिन वर्तमान में देश भर में संचालित करीब 1225 केंद्रीय विद्यालयों में से अधिकांश में विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के शिक्षण के लिए स्पेशल एजुकेटर जो आपके गायब हैं, मतलब मौजूद नहीं हैं। एक याचिका की सुनवाई के दौरान दिल्ली हाई कोर्ट ने 17 नवंबर उन्नीस नाइनटी नाइन एट सेवन विशेष शिक्षकों के रखने के आदेश दिए थे। वर्तमान में केंद्रीय विद्यालयों में करीब छप्पन पच्चीस विशेष बच्चे विभिन्न कक्षाओं में अद्यतन कार्य मतलब अपने पढ़ाई कर रहे हैं, जबकि संगठन के स्कूलों में वर्तमान में कुल 40 विशेष शिक्षक की ही संविदा पर तैनाती मौजूद है, जिसके वजह से जो उन बच्चों की शिक्षा पर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ रहा है। तो मुद्दा ये है, विशेष बच्चे कौन होते हैं ये आपने बीटीसी बीएड में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, बताने की ज़रूरत नहीं है, और उनको शिक्षा देने के लिए विशेष शिक्षक भी रखे जाते हैं। तो बात सिर्फ ये है, जब तक नियुक्ति नहीं तब तक काम चलाओ। किससे? संविदा कर्मियों से, मतलब एडहॉक टीचर से। और ये व्यवस्था कहीं ऐसा ना होते होते परमानेंट हो जाए, क्योंकि आज भी योगा टीचर्स और जो हमारे बहुत से अब स्पोर्ट्स टीचर भी हैं वो भी अब परमानेंट नहीं रखे जा रहे हैं, उनको भी संविदा पे रखा जा रहा है। तो किस तरफ जा रहा है ये रास्ता, देखने वाली बात होगी। जल्दी से जल्दी विशेष शिक्षकों की कंप्लीट भर्ती आए, ना कि संविदा पर, ताकि उन डिग्री धारकों को भी कहीं ना कहीं काम मिले और इसी तरीके से कहीं सब जगह लागू ना हो जाए ये नियम। देखते हैं जो भी होगा फटाफट। तो आपको खबर चाहिए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, और सबसे पहले जानना हो तो सिर्फ इस चैनल पे आइएगा। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।